फिट उदयपुर में हमारी मेहमान है Dietician Shivani Fotedar. शिवानी जी, आपका स्वागत करते हैं। हमारे भोजन का और हम जो खाते पीते हैं उसका हमारे स्वास्थ्य से परोक्ष या अपरोक्ष रिश्ता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। डायरेक्ट रिश्ता है मैं बोलूँगी और खाने पीने को अगर हम सही रखेंगे, अपना खान पान सही रखेंगे तो बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिनसे हम दूर रह सकते हैं।
कैसे?
मतलब आ, जैसे आ, आप देखेंगे तो बहुत मतलब आ, हम जब लाइफस्टाइल डिजीज़ेस की बात करते हैं तो वो हमारे कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल से जुड़ी होती हैं। अगर हम अपना लाइफस्टाइल ठीक करें जिसमें डाइट भी आता है, लाइफस्टाइल में काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं और डाइट एक पार्ट है लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल का। तो अगर हम अपना डाइट, अपना खान पान सही रखें तो हम बहुत सारी बीमारियाँ जो हमें डाइट और लाइफस्टाइल को ख़राब करने की वजह से हो जाती हैं तो हम उनको बिल्कुल आराम से हम उनको ठीक कर सकते हैं और रिवर्स कर सकते हैं।
सही डाइट, थोड़ा सा इसे स्पष्ट करते हैं श्रोताओं के लिए, ये सही डाइट क्या होती है? क्या ये किसी इलाके या लिंग, स्त्री पुरुष और कहाँ पर कितनी चीज़ सही है, कौन सी गलत, ये कैसे निर्णय होगा?
आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेगी कि आप कौन से इलाके में रहते हैं, आप का कल्चर क्या है, आप बचपन से आपने क्या खाया है, आप क्या खाते आ रहे हैं, ये बिल्कुल आपको ध्यान में रखना चाहिए। और इसके साथ साथ आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आप सारे न्यूट्रिएंट्स ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि शायद आप मतलब जो हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उनमें से आप शायद कुछ नहीं यूज़ करें या नहीं ले रहे हैं डाइट से, तो उसमें आपको दिक्कत हो सकती है। तो ये चीज़ें हमें बिल्कुल ध्यान में रखनी है।
शिवानी जी, बतौर Dietician सही डाइट की संक्षिप्त परिभाषा आप क्या देंगी? क्योंकि बच्चों की टेक्स्ट बुक में भी आता है कि आप ये खाइए, वो खाइए, इतना प्रोटीन खाइए, इतना कार्बोहाइड्रेट खाइए, इतना प्रतिदिन दूध लीजिए, और जो माताएँ हैं उनको इतना दूध पीना चाहिए, इतनी दाल खानी चाहिए, इतना आटा खाना चाहिए। ये सही डाइट का कोई स्टैंडर्ड फार्मूला है?
मैं यही बोलूँगी, सही डाइट का मेरे हिसाब से जो मेरा अपना मतलब व्यू पॉइंट है और मेरा अपना मानना है, सही डाइट का मैं ऐसा नहीं है कि मैं कैलोरीज कैलकुलेट करती हूँ और मतलब सबको ये बताती हूँ कि आप अपनी कैलोरीज कैलकुलेट करिए, आपने कितना दिन में खाया, आप वो नापिए, वो मुश्किल हो जाता है। मेरे हिसाब से हमें ये ध्यान में रखना चाहिए कि हम जो हमारे सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, जैसे आपके फैट्स हो गए, आपके प्रोटीन्स हो गए, आपके मिनरल्स हो गए और आपके कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, तो आप उसको अच्छी मात्रा में और जिस मात्रा में हमें लेना चाहिए आप उसको ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, आपकी डाइट में ये सारे न्यूट्रिएंट्स हैं या नहीं है। तो कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सही टाइम पे इन सब चीज़ों को लेते हैं और सही मात्रा में लेते हैं बट हाँ कुछ चीज़ों में आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ता है जैसे कि कुछ बीमारियाँ हैं कुछ कुछ लाइफ कंडीशंस कुछ ऐसी डिजीज़ेस होती हैं कुछ हेल्थ कंडीशंस होती हैं जिसमें आपको थोड़ा सा न्यूट्रिएंट्स की मात्रा कम ज़्यादा करनी पड़ती है। जैसे कि डायबिटीज़ में आपको कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा कम करनी पड़ती है। आपको अगर कोई किडनी का इशू है उसमें प्रोटीन की मात्रा आपको कम करनी पड़ती है। तो ऐसे ही बहुत सारी बीमारियाँ जब आ, होती है आपको और आपको ध्यान रखना पड़ता है थोड़ा सा इस चीज़ का। अदरवाइज़ सही डाइट मेरे हिसाब से वही है जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स शामिल हैं।
खान पान ये अगर सही हो या उचित हो या ऐसा हो जो आपके रोग को कम कर सके या नहीं होने दे, ये एक बात हुई। लेकिन क्या ऐसे रोग जो कि आनुवंशिक होते हैं उनमें भी ये प्रक्रिया, ये प्रणाली काम करती है?
अगर हम जीन्स को देखें तो डेफिनेटली हमारे जीन्स से काफ़ी सारी डिजीज़ेस आती हैं, बहुत सारी बीमारियाँ आती हैं, लेकिन <laughs> जीन्स को स्विच ऑफ और ऑन करना हमारे तक है। और अगर हम अपना, मैं यही बोलूँगी, लाइफस्टाइल सही रखें, अपना डाइट, अपनी एक्सरसाइज, अपना you know environment सब कुछ सही रखें और अपना मेंटल हेल्थ भी सही रखें, स्ट्रेस को कंट्रोल करें, मेंटल हेल्थ में भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तो हम काफ़ी ऐसी डिजीज़ेस को हम you know we can like combat and we can overcome all such diseases. अगर वो जेनेटिक भी है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपके जीन्स भी ट्रिगर होते हैं आपकी <laughs> लाइफस्टाइल से। तो अगर आप अपना लाइफस्टाइल सही रखते हैं तो आपके जीन्स उसी हिसाब से ट्रिगर होंगे। तो आप काफ़ी सारी हेरिडिटरी से जो बीमारियाँ आती हैं, जैसे डायबिटीज़ हो गई और बहुत सारी बाकी बीमारियाँ, कैंसर भी हेरिडिटरी होता है, तो आप उनसे बिल्कुल बच सकते हैं। <clears throat>
थोड़ी सी फैट की बात करते हैं।
हम्म।
हम उस देश में रहते हैं जो दुनिया में सबसे ज़्यादा तेल का कंजम्पशन करता है और उसके साथ साथ घी और दूसरी चीज़ें हो ही गई। ये तेल और घी, और ज़्यादातर डॉक्टर्स जब आप उनके पास जाते हैं तो सबसे पहले तेल तेल और घी आपको छोड़ने या कम करने की सलाह देते हैं। ये बताएं, ये तेल और घी खाना या स्वाद की वजह से इसका हम उपभोग करते हैं, क्या ये थोड़ा बहुत ज़रूरी है या इसे बिल्कुल छोड़ना चाहिए?
आ, नहीं, अम, बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए। फ़ैट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, आ, जिसको हम गुड फैट बोलते हैं, बैड फैट्स तो नहीं, लेकिन गुड फैट्स जो होते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं।
क्योंकि अगर हम फैट नहीं खाते हैं तो हमारी बॉडी में बहुत सारे विटामिन्स हैं जो एब्जॉर्ब नहीं होते हैं। जैसे हमारे फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं, विटामिन ए, डी, ई, के जो होते हैं, उसके लिए हमें फ़ैट खाना ज़रूरी होता है, नहीं तो वो बॉडी में विटामिन्स एसिमिलेट नहीं होते हैं, एब्जॉर्ब नहीं होते हैं। तो फ़ैट खाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन आ, वही है कि आप क्या मात्रा में उसको ले रहे हैं और आप कैसा फ़ैट खा रहे हैं, आप गुड फैट खा रहे हैं या बैड फैट खा रहे हैं, आप कौन सा ऑयल यूज़ कर रहे हैं, आप कौन सा घी यूज़ कर रहे हैं, और आप अपने फैट्स को क्या मतलब किन किन चीज़ों से ले रहे हैं, वो भी बहुत फ़र्क पड़ता है। जैसे कि एनिमल फैट है तो उसके साथ आपको कोलेस्ट्रॉल भी मिलता है, लेकिन आप अगर सीड्स खा रहे हैं, नट्स खा रहे हैं तो उससे आपको गुड फैट ही मिलता है। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ती है fat when when it comes to fats.
इसी बात को आगे बढ़ाते हुए घी का भी प्रश्न आपसे पूछ लेता हूँ। पहले ये था कि आपको घी बंद करना है, फिर धीरे धीरे एक थ्योरी चिकित्सा विज्ञान या कुछ वैज्ञानिकों ने ये फ्लोट की कि घी जो है ख़ास तौर पर गाय का घी है वो खाना चाहिए, एक चम्मच दो चम्मच दिन में कम से कम, वो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहता है। ये बात कितनी सच है?
बिल्कुल, घी ले, लेना बेटर है ऑयल से, क्योंकि घी में कुछ ऐसी चीज़ें गुड, पहली बात तो घी में गुड फैट होता है और घी में कुछ ऐसे भी चीज़ें होती हैं जो तेल में नहीं होती हैं, और तेल में बहुत सारी ऐसी चीज़ें बहुत मात्रा में होती है जो हमारी बॉडी को, जो हमारे शरीर को सूट नहीं करती है। लेकिन जो घी होता है, घी में काफ़ी बाकी भी चीज़ें, जैसे घी में थोड़ा प्रोटीन भी होता है और मिनरल्स भी होते हैं, और घी में जो फ़ैट पाया जाता है वो गुड फैट होता है, बशर्ते कि आप उसको एक नियंत्रित मात्रा में ले लें। ये नहीं कि आप दिन में दस चम्मच पंद्रह चम्मच घी ले रहे हैं, ऐसा हमें नहीं करना है। लेकिन हाँ, और घी में मैं ये बोलूँगी कि अगर आप घी को कच्चा घी आप यूज़ करते हैं वो बेटर होता है रादर देन मतलब कुकिंग इन घी। मतलब कि आप घी में कोई चीज़ बहुत देर तक उसको कुक करते हैं उसको, तो वो घी भी उसकी जो क्वालिटी होती है वो उसका जो न्यूट्रिएंट वैल्यू होता है वो ख़राब हो जाता है। तो बेटर यही है कि हम घी को कच्चा कच्चे फॉर्म में यूज़ करें। मतलब कि अगर हमने दाल बनाई है तो दाल के ऊपर उसको डालें, अगर हमने फुल्का पराठे की जगह फुल्के के ऊपर हम उसको डालें तो वो हमारी बॉडी के लिए अच्छा होगा और हमें घी में जो हमें न्यूट्रिएंट चाहिए होंगे वो हमें सारे मिल जाएंगे।
दिल के मरीज़ भी दुर्भाग्य से हमारे देश में काफ़ी हैं और उनके लिए भी नई नई थ्योरीज आती हैं। और एक थ्योरी पहले ये थी कि तेल घी आप कम करें, बहुत कम करें, और जैसा कि आप कह रही हैं, आप डॉक्टर्स कहते हैं थोड़ा बहुत तेल घी खाना चाहिए, लेकिन तेल को लेकर फिर एक नई थ्योरी और प्रचलन में आई है, वो ये कि आप रिफाइंड के बजाय जो आप घानी का तेल होता है, जो हमारे यहाँ परंपरागत रूप से खाया जाता है, सरसों का या तिल्ली का या थोड़ा बहुत मूंगफली का, या दक्षिण में ये देखा जाए तो नारियल का, ये तेल अगर आप बैल की घानी या इस तरह की मैनुअल किसी चीज़ से निकला हुआ खाएं तो वो ज़्यादा सही रहता है। ये बात कितनी सच है?
बिल्कुल, बिल्कुल, ये बात <laughs> एकदम सच है क्योंकि जब हम अ, मतलब बहुत ही प्रोसेस्ड ऑयल्स को यूज़ करते हैं जिनको काफ़ी हीट से गुज़रना पड़ता है, तो ऑयल्स में जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सारे वॉश आउट हो जाते हैं because of that heat, जो जिस हीट से गुज़रना पड़ता है उन ऑयल्स को जब उन मतलब ऑयल को प्रोसेस किया जाता है, किसी भी चीज़ का ऑयल हो फॉर that matter, तो जब आ, हम यही ऑयल मतलब यूज़ करते हैं, हम कोल्ड प्रेस्ड ऑयल होते हैं या वुड प्रेस्ड ऑयल होते हैं, जैसे आपने बोला, जो आ, मतलब ऐसे घानी से निकाले जाते हैं या ऐसे जो ऑयल्स होते हैं वो उन वो अच्छे होते हैं सेहत के लिए क्योंकि उनका जो न्यूट्रिएंट है वो ज़्यादा वॉश आउट नहीं होता है, क्योंकि आ, मतलब आ, जो आ, मशीनों से जब हम उनको प्रोसेस करते हैं तो जो अमाउंट ऑफ हीट निकलता है वो इस प्रोसेस में नहीं निकलता है जब हम वुड प्रेस्ड और हैंड प्रेस्ड ऑयल्स को बनाते हैं। तो इसलिए ये वाले ऑयल्स ही सही हैं आज की डेट में और इन्हीं ऑयल्स को ही हमें खाना चाहिए।
हमारे बीच हैं Shivani Fotedar, आप Dietician हैं और आप सुन रहे हैं रेडियो लेक सिटी। शिवानी जी, अब थोड़ी सी बात करते हैं दूध, घी, दही। हमारा देश इसमें घी, दूध, दही के बगैर कोई कल्पना नहीं हो सकती। ये माना जाए कि हमारे कण कण में दूध है, ख़ास तौर पर गाय का दूध, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। लेकिन अब बहुत सारे लोग ये कहने लगे हैं कि दूध है जो है वो ख़ास तौर पर गाय का दूध या कोई भी दूध, और इसमें भैंस के दूध की तो ज़्यादा आलोचना की जाती है, ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है या इसका ज़्यादा सेवन आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। बताएं कि जो पूरा देश जो दूध पर आधारित है उसके लिए ये बात कितनी सही है और कितनी प्रामाणिक है?
आ, बिल्कुल <laughs> ये सवाल आ, बहुत आजकल इस सवाल पे आ, मतलब बातें होती हैं और काफ़ी साइंटिस्ट इस चीज़ को मतलब कोशिश कर रहे हैं इस इस चीज़ पे मतलब रिसर्च करने की, और काफ़ी लोगों ने रिसर्च करी है, करी भी है, I mean scientist ने। और मेरा मानना ये है कि मैं बिल्कुल मानती हूँ दूध हम लोगों ने बचपन से पिया है और मेरे मतलब मुझे बहुत मेरे को बहुत मुश्किल होती है किसी को बताने में कि मतलब कन्विंस करने में कि आप दूध छोड़ दीजिए, क्योंकि मैं भी मैं आपको बताऊं तो मैं भी अगेंस्ट हूँ आजकल जो हमारा दूध आता है एनिमल जो डेयरी मिल्क होता है, क्योंकि डेयरी मिल्क में आप ऑल ओवर वर्ल्ड में बात करें तो आ, क्या हो रहा है कि आ, जब जो जो गाय है या आ, मतलब जहाँ से भी एनिमल से दूध आ रहा है तो वो क्या जो घास खा रही है या आ, या जैसे उनको प्रेग्नेंट करने के लिए जो हार्मोन्स दिए जा रहे हैं और उन और बहुत सारे एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं उनको बार बार प्रेग्नेंट करने के लिए उनको इंजेक्शन इंजेक्शन्स दिए जाते हैं जो दूध के मतलब रूप में हमारे बॉडी में वो हार्मोन्स आ जाते हैं और जिसकी वजह से आजकल बहुत बीमारियाँ हो रही हैं। तो पहले आ, मतलब दूध शुद्ध हुआ करता था। आ, पहले ये सब चीज़ें नहीं थी लेकिन आजकल इस टेक्निक की वजह से जो लोग यूज़ कर रहे हैं उस वजह से बहुत सारी बीमारियाँ दूध की वजह से हो रही हैं। थोड़ा मुश्किल है मुझे मालूम है हमारी कंट्री में। इनफैक्ट हर जगह पे आ, सब चीज़ें आधारित है दूध पे। बच छोटे बच्चों को हम दूध देते हैं हम लोग इतना आ, मतलब डिपेंडेंट होते हैं दूध पे।
चॉकलेट भी मिल्क चॉकलेट होती है।
हाँ जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन आ, मैं ये बोलूँगी मैं अपने क्लाइंट्स को मैं अपने मेंबर्स को मैं यही बोलती हूँ उनको कि आप रोटेशन में रखिए दूध को। अगर आप कम अगर आप दूध बिल्कुल छोड़ नहीं सकते हैं तो आप जैसे कोकोनट मिल्क का यूज़ करिए आप आमंड मिल्क का यूज़ करिए आप बादाम का दूध निकाल सकते हैं आप ये जो नारियल होता है नारियल का दूध आप घर में ही बना सकते हैं। तो आप रोटेशन में जैसे एक दिन आपने डेयरी मिल्क का दूध पी चाय पी पी के बना ली या उसका आपने दूध क्या कोई भी चीज़ बना ली तो दूसरे दिन आप नारियल का दूध दूध यूज़ करिए तीसरे दिन आप बादाम का दूध यूज़ करिए। तो ऐसे अगर आप रोटेशन में दूध को यूज़ करेंगे डिफरेंट प्लांट मिल्क को भी यूज़ करेंगे तो आपकी मात्रा जो है एनिमल मिल्क की वो डेयरी मिल्क की वो कम जाएगी। तो उससे आप बचे रहेंगे क्योंकि आ, आ, बिल्कुल आ, ये बहुत सच है ये बिल्कुल सच बात है कि आजकल काफ़ी सारे कैंसर्स भी दूध की वजह से हो रहे हैं। और दूध इतना अशुद्ध हो गया है कि लोगों को आजकल लैक्टोस इंटॉलरेंस भी बहुत हो रही है, जो दूध में प्रोटीन होती है जिसको हम लैक्टोस बोलते हैं। तो लैक्टोस इंटॉल पहले तो ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब आजकल बच्चे भी दूध को बहुत सारे बच्चे डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं because of all these जो ये एंटी न्यूट्रिएंट्स दूध में आ गए हैं। सो uh, मैं बिल्कुल अगेंस्ट हूँ। मैं मैं खुद uh, मेरे घर में डेयरी का दूध नहीं आता है। मेरे पिछले दो साल से हमारे घर में डेयरी का दूध नहीं आता है। मैं खुद कोकोनट मिल्क की चाय कॉफ़ी बना के पीती हूँ आमंड मिल्क की कॉफ़ी चाय बना के पीती हूँ लेकिन डेयरी मिल्क मैं यूज़ नहीं करती हूँ।
फिर शिवानी जी ये भी बताइए कि ये जो दूध जिसका हम सेवन कर रहे हैं क्या इससे हमारी कोई बीमारी में बढ़ोतरी होती है या कोई और बीमारियाँ भी हमें खाली इस दूध के सेवन से हो सकती हैं या हो रही हैं?
बिल्कुल, मैंने वही बताया आपको कि अ, मतलब एक्चुअली क्या है कि जो ये हॉर्मोन्स दूध के थ्रू आ रहे हैं अ, हमारे और ये अ, जो ये एंटीबायोटिक्स यूज़ कर रहे हैं और जो गाय चारा खा रही है, जो अ, जो उसमें पेस्टिसाइड्स हैं या जो वो क्या यूज़ कर रहे हैं।
लेकिन पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड तो आप सब्ज़ी खाते हैं, उसमें भी है।
उसमें भी है, बिल्कुल उसमें भी है अ, लेकिन वही है कि अभी हम दूध की बात करें, सब्जियों की बात करेंगे तो डेफ़िनेटली मैं उस पे भी बात करूँगी कि हम उन सब चीज़ों से कैसे दूर रख सकते हैं। उसमें ऑर्गेनिक आप सब्जियाँ ले सकते हैं और दूध में भी आप ऑर्गेनिक अगर आपको पता है कि अ, मतलब दूध ऑर्गेनिक तरीके से निकाला जा रहा है, जैसे ए टू मिल्क होता है, गिर गाय का दूध होता है, तो वो आप ऑल्टरनेटिव्स यूज़ कर सकते हैं। तो बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं क्योंकि हमारी बॉडी में काफ़ी सारे हॉर्मोन्स हैं और हमारी <laughs> बॉडी हॉर्मोन्स पे ही डिपेंडेंट होती है। तो दूध से जो ये हॉर्मोन्स डिस्टर्बेंस हो जाता है हमारी बॉडी में, उस वजह से हमारे आजकल बहुत सारी बीमारियाँ होती है, जैसे आपका पीसीओडी, पीसीओएस, कैंसर, आपका ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ डायबिटीज़ के लिए और पीसीओडी के लिए, पीसीओएस के लिए तो मेन रीज़न ही है दूध का। मतलब जितना डायबिटीज़ के लिए आप शुगर को दूर रखें और रखते हैं, उतना ही हमें दूध को दूर रखना चाहिए।
दूध एक ऐसी चीज़ है जो चूँकि हमारा एक बहुत बड़ा समाज का तबका, भारत में बहुत सारे लोग शाकाहारी हैं, कुछ परंपराओं से, कुछ धर्म से, कुछ दूसरे कारणों से। और शाकाहारियों को चूँकि एनिमल प्रोडक्ट, एनिमल फैट वो किसी दूसरे तरीके से मिलता नहीं, लिहाजा ये माना गया कि दूध एक ऐसा ज़रिया जिससे उन्हें एनिमल फैट भी कुछ मिलेगा और कुछ कैल्शियम और दूसरी चीज़ें भी मिलेंगी। बताएँ कि ये अगर दूध भी छोड़ दिया जाए तो ये चीज़ें हमारी बॉडी में कैसे जाएँगी, ख़ास तौर पर वे लोग जो शाकाहारी हैं।
आ, नहीं बिल्कुल ऐसा आ, आ, ऐसा नहीं है कि अगर हम आ, दूध छोड़ देंगे तो हमारे को का हम न्यूट्रिशन डिप्राइव्ड हो जाएँगे, हमारे को कैल्शियम नहीं मिलेगी या हमें दूध में प्रोटीन भी होती है, लैक्टोज होता है, थोड़ी बहुत प्रोटीन होती है, वो हमें नहीं मिलेगी, ऐसा नहीं है। क्योंकि आ, अभी you know जो रिसर्च हुई है पिछले दस बारह पंद्रह सालों से, बारह सालों से, हमें बहुत सारे और सोर्सेज पता चल गए हैं कैल्शियम के जो हम यूज़ कर सकते हैं। अगर आप तिल, सेसमी जिसको बोलते हैं, तिल काला और वाइट वाला जो होता है, सफ़ेद तिल, आप अगर उसके दो चम्मच भी लेते हैं तो वो आपको वही कितना ही कैल्शियम देता है जितना एक ग्लास का दूध आपको कैल्शियम देगा। और बहुत सारे ऐसे कैल्शियम के सोर्सेज हैं, जैसे आपकी ब्रोकली हो गई, आपका मोरिंगा हो गया और आपकी पालक में से भी आपको कुछ कैल्शियम मिल सकता है और अ, कुछ ऐसे नट्स एंड सीड्स हैं जिससे आपको कैल्शियम मिल सकते हैं कैल्शियम मिल सकता है। तो अ, ऐसा कुछ नहीं है कि हम लोगों को न्यू कैल्शियम न्यूट्रिएंट नहीं मिलेगा अगर हम शाकाहारी हैं और हम दूध नहीं ले रहे हैं तो।
एक बहुत बड़ा वर्ग जो ये कहता है और ये बाकायदा रिकॉर्डेड है कि मिल्क इज़ कंप्लीट फूड, उन्हें क्या कहेंगी?
<laughs> हाँ बिल्कुल, मिल्क इज़ कंप्लीट फूड ये मैं क्वेश्चन सबसे पूछती हूँ अपनी प्रेजेंटेशंस में, जब मैं सेशन लेती हूँ, मैंने ये क्वेश्चन बाकायदा अपने उसमें रखा हुआ है। तो मैं उनसे पूछती हूँ कि आपको क्या लगता है कि मिल्क कंप्लीट फूड है या नहीं है। तो मैं आ, सबका अलग अलग जवाब आता है, लेकिन मेरा जवाब यही होता है कि आजकल मिल्क कंप्लीट फूड नहीं है, क्योंकि मिल्क में बहुत सारी ऐसी चीज़ें डाली जा रही हैं जिसकी वजह से हमें बहुत सारी बीमारियाँ हो रही हैं और जो हमें मिल्क से मिल सकता है वो हमें आजकल बाकी बहुत सारी चीज़ों से मिल सकता है, जिसमें जिसे जिसको हमें पहले मालूम नहीं था और जिसका रिसर्च की वजह से हमें जानकारी मिल गई है और हम उस उन चीज़ों को यूज़ करके वो न्यूट्रिएंट्स ले सकते हैं।
Shivani Fotedar जी, आपसे हमने घी, तेल और उसके बाद दूध पे बात कर ली। अब आते हैं थोड़ा सब्जियों और फ्रूट्स पर भी। ये माना जाता है और ये तय है कि आजकल प्राकृतिक रूप से जिसे हम ऑर्गेनिक कहते हैं, पता नहीं वो कितना ऑर्गेनिक है ये नहीं पता, उसकी प्रामाणिकता हमारे देश में, क्योंकि उसे जांचने के लिए इस तरह के हमारे पास ना तो बॉडीज़ है और उसे किस ढंग से ऑर्गेनिक बनाया गया है ये पता भी नहीं है। बहरहाल उसे छोड़ भी दें तो बाकी लोग जो आमतौर पर जो सब्ज़ी फ्रूट्स हम सब लोग दिन रात खा रहे हैं, इनमें पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स और दूसरे बहुत सारे केमिकल्स इनमें घुले हुए होते हैं, ये तय बात है। आप अगर अच्छे फल विक्रेता के पास जाएंगे तो वो भी ये बताएगा कि साहब इसको हमने इसमें पकाया है, ये इतने दिन कार्बाइड में पकाया है, या इतने दिन हमने ये केले वहाँ से कच्चे आए, इसके बाद हमने इनको पकाया है, ये प, ये पपीता इसलिए पका हुआ है क्योंकि इसको हमने दो दिन उसमें रखा है। तो बताएं कि ये सारे केमिकल्स हमारे तमाम चीज़ों में, प्राकृतिक चीज़ें जो अगर दूध के एवज़ में हम खाएं, कुछ तो हमें खाना ही है, तो इन्हें खाना भी केमिकल्स का अंदर जाना है, क्या किया जाए?
बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं। ये ये थोड़ा-सा चिंताजनक है, चिंता वाली बात है बिल्कुल, क्योंकि वही बात है कि जैसे आपने बताया कि हमारे देश में अभी हमें अ, अ, मतलब नहीं मालूम कि कितना सच है, कितना सही है ये कि अगर हम कोई ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स ख़रीदते हैं और वो कितने ऑर्गेनिक हैं, हमें इसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है हमारे पास। तो इसमें मैं यही बोलूँगी कि हम कुछ ऐसे तरीके यूज़ कर सकते हैं जो जिसकी वजह से हम इन केमिकल्स से दूर रह सकते हैं। जैसे कि अगर आप सब्जियां लाएँ तो आप उनको नॉर्मल पानी में दो तीन घंटा डुबो के रखें। और अगर कुछ ऐसे फल हैं आपको लग रहा है या आपको थोड़ा सा लग रहा है कि थोड़ा आपको संदेह है कि नहीं शायद ये सही जगह से नहीं आया है, तो आप उनको आप जो आपका बेकिंग सोडा होता है उसमें उसको आप उसमें इन सब्जियों को डुबा के रख सकते हैं आधा एक घंटा के करीब। और मैं यही बोलूँगी कि इन सब चीज़ों से हम नहीं <laughs> बच सकते कुछ हद तक, बट हाँ हम ये कर सकते हैं कि आ, जैसे हम बॉडी को क्लीन अंदर से क्लीन रखने के लिए ये सब चीज़ें डिटॉक्स करने के लिए हम कुछ ऐसे मेथड्स को यूज़ कर सकते हैं जो हमारी बॉडी से ये सारे जो केमिकल्स हैं या उसको हमारी बॉडी से निकालें। जैसे कि हम अपने लिवर को डिटॉक्स करने के लिए बहुत सारी ऐसे मेथड्स हैं जो यूज़ कर सकते हैं हम। और हम आजकल सप्लीमेंट्स का भी सेवन कर सकते हैं क्योंकि लिवर ही हमारा एक मेन ऑर्गन होता है जो बॉडी के जितने भी हमारे केमिकल्स होते हैं या जो हमने मेडिसिन्स लिए होते हैं या मेटालिक चीज़ें जो हमारे अंदर जाती हैं वो लिवर का ही काम होता है डिटॉक्स करना, उसको you know filter करना। तो हम बहुत सारी ऐसे मेथड्स को हम यूज़ कर सकते हैं और अपनी बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको क्लीन करने के लिए अपने गट को हम क्लीन रख सकते हैं, लिवर को क्लीन रख सकते हैं और हम अपने गुड बैक्टीरियाज बॉडी में बढ़ा सकते हैं। तो ये सब चीज़ों से मतलब ये मेरा पर्सनल क्योंकि इस इन सब चीज़ों के लिए मैं भी बहुत सोचती हूँ कि क्या किया जाए। तो मेरा आ, आ, मैं इसी कंक्लूजन पे पहुँची हूँ कि यही एक तरीका है जो हम आ, अपना सकते हैं एज ऑफ now.
Detox और क्लेंजिंग, इन शब्दों का आपने इस्तेमाल किया। थोड़ा सा ये बताएं कि हमारे यहाँ पर परंपरागत रूप से फास्टिंग, उपवास, इसे सभी लगभग सभी धर्मों ने भी शामिल किया है। क्या फास्टिंग, उपवास या और भी कोई तरीका है जिससे डिटॉक्स या क्लेंजिंग हो सके?
बिल्कुल बिल्कुल। फास्टिंग जो बहुत तरीके की फास्टिंग होती है और बिल्कुल फास्टिंग जो है आ, वो एक अच्छा तरीका है आपकी बॉडी को क्लीन करने का। और फास्टिंग में जैसे आपके अलग अलग फास्टिंग होती है, जैसे आपकी जूस फास्टिंग हो गई और आप ड्राई फास्टिंग करते हैं, वाटर फास्टिंग करते हैं। जूस में भी आप कौन सा आप वेजिटेबल जूस फास्टिंग करते हैं या आप फ्रूट जूस फास्टिंग करते हैं।
ये तमाम चीज़ें थोड़ा सा विस्तार से बताएं हमारे श्रोताओं को जो आप जिक्र कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। फास्टिंग में देखिए, फास्टिंग में सबसे अच्छा मेथड और सबसे सरल सबसे इजी मेथड है आपका sixteen is to एट जिसमें हम 24 घंटे में 16 घंटे का फास्ट करते हैं और 8 घंटे का हमारी ईटिंग विंडो होती है और 16 घंटे की हमारी फास्टिंग विंडो होती है।
जबकि अभी उल्टा हो रहा है, सिर्फ सोते वक्त ही आदमी नहीं खाता है, बाकी दिन भर खाते हैं।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ, वो छोटा, छोटा, छोटा हम लोग खाते रहते हैं। शायद हम मेजर मील्स तो 2 ही 3 ही लेते हैं, लेकिन जो बीच-बीच में हम छुट-पुट अंदर डालते रहते हैं, उसकी वजह से हमारी बॉडी हमेशा डाइजेशन में लगी रहती है, तो बॉडी हीलिंग पे काम नहीं कर पाती है। तो अ, मैं जो अपने लिए यूज़ करती हूँ मेथड वो 16:8 है और जो मेरे क्लाइंट्स हैं मैं उनको हमेशा इसी मेथड पे डालती हूँ क्योंकि ये इजी भी है और अ, इससे आपकी बॉडी क्लीन हो जाती है। तो अ, वही है, इसमें मेथड यही है कि आप जब आठ घंटे की फास्टिंग सॉरी सोलह घंटे की फास्टिंग कर रहे हैं तो तब आपको सिर्फ आपको पानी पीना है और आपको कोई भी चीज़ अंदर कैलोरी वाली या आपको कार्बोहाइड्रेट्स या कार्ब्स आपको बॉडी में नहीं डालने हैं। इनफैक्ट कोई भी चीज़ आपको खानी नहीं है, आप सिर्फ पानी पी सकते हैं और आप सिर्फ ग्रीन टी का सेवन कर सकते हैं, बाकी आपको कुछ भी नहीं खाना होता है सोलह घंटे में।
और रात में भूख लग के चुपचाप रसोई में चले जाएं तो?
हाँ, आ, आ, मैं तो आ, अपने मेंबर्स को, क्लाइंट्स को यही बोलती हूँ कि आप थोड़ा किचन से दूर ही रहें सात बजे के बाद, क्योंकि मैं अर्ली डिनर्स भी
कुछ लोग ये कहते हैं कि उनको जैसे ही आप ये सुझाव देती है उसके बाद उनको रात में नींद में चलने की आदत पड़ जाती है और वो कहते हैं नींद में चल कर हम किचन में गए और कुछ खा कर आ गए।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। थोड़ा-सा ये साइकोलॉजी पे भी बहुत एक्चुअली हम लोगों ने बचपन से इस चीज़ को कभी हम फास्टिंग तो करते आ रहे हैं बट ऐसे तरीके की फास्टिंग हम नहीं कर, कर रहे होते हैं। तो जब हम अचानक से ऐसी फास्टिंग करते हैं तो थोड़ा हमारी साइकोलॉजी भी थोड़ा सा असर पड़ता है हमारी ह्यूमन साइकोलॉजी पे। आ, तो उसके लिए मैं ये बोलूँगी कि आप धीरे धीरे अपनी फास्टिंग आवर्स को बढ़ाइए। ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल जंप करिए सिक्सटीन आवर्स पे, आप बारह घंटे से स्टार्ट करिए और बारह से उसको तेरह पे, चौदह पे, पंद्रह पे और फिर सोलह पे लेके जाइए। तो उससे क्या होगा, उससे आपकी बॉडी भी प्रिपेयर हो जाएगी और बॉडी को भी फैट बर्निंग मैकेनिज्म पता चलने लग जाएगा कि okay you know my like body को पता लगेगा कि हाँ मेरा फैट अब मुझे बर्न करना है। तो वो अगर आप अचानक से बॉडी को फास्टिंग पे डाल देंगे तो body will also get confused, in internal hormones and chemical reactions and everything will be little confused. तो बेटर है कि आप 12 से शुरू करके उसको 16 घंटे तक लेके आए। और दूसरी जो मैंने बात की, दूसरा जूस फास्टिंग में ये होता है कि आप।
डिफरेंट तरीके के वेजिटेबल्स को आप यूज़ करें और उनका जूस बना के या तो आप उनको उनका कच्ची वेजिटेबल्स का जूस बना के पी लें या तो आप उनको सूप के रूप में बॉईल करके जैसे भी आपको सही लगता है, आप वही सिर्फ आप खाएँ। और उसके साथ साथ आप आठ घंटे का ईटिंग विंडो रखें और वही सोलह घंटे का फास्टिंग रखें। तो ऐसी आ, ऐसी बहुत सारी तरीके हैं फास्टिंग के बट मुझे लगता है सरल यही दो तरीके हैं जो पॉसिबल है और जो बॉडी भी अडेप्ट कर लेती है जल्दी से।
पोषण विज्ञान के सिद्धांत बदलते रहते हैं और अब एक सिद्धांत ये भी ताज़ा आया है कि जो बहुत सारे ख़ास तौर पर हम दाने खाते हैं, उसमें ये भी कि गेहूँ जो है वो दरअसल हमारे लिए बना ही नहीं है और ख़ास तौर पर हम भारतवासियों के लिए तो बना ही नहीं है, इसे खाना ही नहीं चाहिए।
हाँ जी।
और उसके साथ साथ कुछ थ्योरीज ये भी चली हैं कि आपको मोटा अनाज जितना भी है, जैसे रागी हुआ या बाजरा वगैरह जो भी, हालाँकि ये भी हमारे यहाँ बाहर से आए बहुत सारे इनमें से, लेकिन ये खाना चाहिए। तो बताएँ कि ये बात कितनी सही है और क्या ये मोटा अनाज खाना हमारे लिए ठीक ठाक है? ऐसा तो नहीं मोटा अनाज जानवरों के लिए बना और हम खा रहे हैं।
<laughs> नहीं, नहीं, बिल्कुल आ, ये बात एकदम आ, सही है जो आ, अभी वही है कि अभी आ, आपने जैसे बोला कि रिसर्च बदलती रहती है। अभी रिसेंट रिसर्च पिछले मैं बोलूँगी सात आठ साल से यही रिसर्च चल रही है। और इस रिसर्च के मुताबिक एक्चुअली हमारे भारत देश में पहले यही अनाज खाया जाता था, मोटा अनाज ही खाया जाता था। और ये सब चीज़ें तब चेंज हुई जब इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन आया और ग्लोबलाइजेशन हो गई। और मैं बोलूँगी कुछ लोगों ने अपने आ, अपने हित के लिए फार्मर्स को आ, उनका थोड़ा सा ब्रेन वॉश करके उनको वीट उगाने पे आ, मतलब उनको मजबूर कर दिया और उनको कन्विंस किया कि आप बहुत सारा वीट उगाइए क्योंकि क्योंकि जो जो लोग तब बिज़नेस कर रहे थे और इस इन सब चीज़ों को बदलने की कोशिश कर रहे थे उनको पता चल गया था कि जो क, मतलब लोग हैं उनको चाहिए इजीली जो चीज़ें बन जाए और हमें पता है कि वीट की चीज़ें इजीली बन जाती हैं हमें उसके लिए ज़्यादा हार्ड वर्क ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो बट पिछले जैसे सत्तर साल पहले साठ साल पहले क्या होता था कि उसी ज़मीन में और भी बहुत सारे अनाज उगाए जाते थे और जो ज़मीन के जो न्यूट्रिएंट्स थे वो वो इंटैक्ट रहते थे। लेकिन हम हमने जो पिछले पचास साठ सालों में जो बार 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 सिर्फ वीट को उगाया वीट को उगाया तो उससे क्या हुआ कि उससे वीट का जो प्रोटीन है जिसको ग्लूटेन बोलते हैं उसका स्ट्रक्चर ख़राब हो गया। और आ, आ, मतलब अगर आप बात करेंगे क्रॉप रोटेशन की जो पहले होती थी कि अगर आज वीट उगाया तो कल आ, कोई और अनाज उगाया, बाजरा उगाया, रागी उगाया या कुछ और उगा दिया। लेकिन आ, अभी ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद ये वीट का चलन ज़्यादा हो गया, जिसकी वजह से आ, मतलब क्या हुआ कि कंजम्पशन भी इतना ज़्यादा होने लग गया और फिर सप्लाई को भी बढ़ाने के लिए ज़्यादा जब वीट उगने लग गया तो वो प्रोटीन जो वीट में होती है, जो मैंने बोला ग्लूटेन, उसका खरा ख़राब होने की वजह से बहुत सारी बीमारियाँ लोगों को सिर्फ वीट खाने की वजह से आजकल हो रही हैं। मतलब कि आप सिर्फ एलर्जी की बात ना करते हुए, सिर्फ ये नहीं कि आजकल सिर्फ वीट एलर्जी हो रही है, लेकिन बहुत सारी बीमारियाँ, सीलिएक डिजीज़ है, ग्लूटेन एलर्जीज़ हैं और ब्लोटिंग है, लोगों को एसिडिटी हो रही है, सब ये सब चीज़ें वीट का जो वो प्रोटीन का स्ट्रक्चर है वो ख़राब होने की वजह से हो रही है। और जो मोटा अनाज है आ, वो हमें इसलिए खाना चाहिए, जैसे मोटा अनाज में भी आ, दो ग्रेन्स होते हैं ना, जैसे आपने दानों की बात की तो उसमें भी दो ग्रेन्स होते हैं, एक होता है न्यूट्रल ग्रेन और एक आपका होता है पॉजिटिव ग्रेन। तो न्यूट्रल ग्रेन्स में आपका रागी, बाजरा, जौ, ज्वार, आपका मक्का, ये सब आपके आते हैं न्यूट्रल ग्रेन्स में। और ये जो ग्रेन्स होते हैं, ये जो दाने होते हैं, इनमें फाइबर की मात्रा वीट और राइस से थोड़ी ज़्यादा होती है। और ये ये जो न्यूट्रल ग्रेन्स होते हैं, ये बॉडी में आपके जब आप इनको खाते हैं तो ये glucose rush, energy rush body में क्रिएट नहीं करता है, क्योंकि ये जो मोटा अनाज है, न्यूट्रल ग्रेन्स हैं, ये आपकी बॉडी में डाइजेस्ट होते हैं दो से तीन घंटे के बीच में। तो मतलब अगर आप इसको कंपेयर करें टू वीट एंड राइस, जो वीट एंड राइस जो होता है वो आपकी बॉडी में ग्लूकोज रश क्रिएट कर देता है, जिसकी बॉडी में आपको, जिसकी वजह से आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाती है, जिसकी वजह से इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से पैनक्रियाज को बार बार you know इंक्री ये अपना इंसुलिन निकालनी पड़ती है। और आ, क्या होता है कि वो जो ग्लूकोज़ है, जो आपने कार्बोहाइड्रेट्स खाए हैं, जो बॉडी में कन्वर्ट हुए ग्लूकोज़ में, तो वो ग्लूकोज़ आपकी सेल में नहीं जाके आपके ब्लड में रह जाती है, जिसकी वजह से आपको डायबिटीज़ हो जाती है। और इंसुलिन जो बार बार निकलती है, वो इंसुलिन जो है वो एक ग्रोथ हार्मोन है, जो जहाँ जहाँ जाता है फैट सेल्स को क्रिएट कर देता है, और जिसकी वजह से आपको मोटापा भी हो जाता है, जिसको हम ओबेसिटी बोलते हैं। और मैं बात करूँगी पॉजिटिव ग्रेन्स की, जिसमें आपका पांच पॉजिटिव ग्रेन्स आते हैं जो लोगों को आजकल ज़्यादा मालूम नहीं है, जबकि बहुत सारे लोग आजकल अवेयर हो रहे हैं। पॉजिटिव आपके जो पॉजिटिव ग्रेन्स होते हैं ये आपके न्यूट्रल ग्रेन्स से भी अच्छे होते हैं, क्योंकि इनमें फाइबर बहुत मात्रा में होती है कंपेयर टू आपके न्यूट्रल ग्रेन्स और आपका वीट और राइस। और आपका जो पॉजिटिव ग्रेन्स की बात करूँ तो पाँच पॉजिटिव ग्रेन्स होते हैं, जैसे आपका फॉक्सटेल मिलेट जिसको कांगनी बोलते हैं, बार्नयार्ड मिलेट जिसको सामा और समक बोलते हैं, आपका लिटिल मिलेट जिसको कुटकी बोलते हैं, ब्राउन टॉप मिलेट जिसको हरी कांगनी बोलते हैं। तो ये कुछ ऐसे मिलेट्स हैं जो पॉजिटिव कहलाते हैं और आपकी बॉडी के लिए इसलिए अच्छे होते हैं क्योंकि इनमें बहुत सारी मात्रा में फाइबर है। In fact more than vegetables and आपका फ्रूट्स जितना फाइबर उनमें होती है उससे ज़्यादा फाइबर इनमें होती है और इनमें डिटॉक्स करने की शक्ति बहुत है। या आपकी बॉडी को अलग अलग ग्रेन जो है, जैसे फॉक्सटेल आपकी नर्व्स को डिटॉक्स करता है, जैसे ब्राउन टॉप है आपकी you know आपके गट को डिटॉक्स करता है, आपके स्टमक को डिटॉक्स करता है। आ, वैसे ही जैसे बार्नयार्ड है वो आपके आ, जो बार्नयार्ड सामा होता है, जो प्योर सामा होता है, इसमें भी दो चीज़ें होती है, जैसे पॉलिश्ड और अनपॉलिश्ड ग्रेन होता है, तो उसमें आपको थोड़ा रिकग्नाइज करना पड़ता है। ऐसे ही इनमें बहुत सारी brown top millet in fact cancer, anti cancer properties होती हैं ब्राउन टॉप मिलेट में, तो वो कैंसर को रोकने के लिए या कैंसर को प्रिवेंट करने के लिए भी बहुत कारगर है। और आ, मैं आ, मतलब मैं मैं अगर बोलती जाऊँ तो कम है, लेकिन इन ग्रेन्स की बहुत ज़्यादा एडवांटेजेस हैं और ये ग्रेन्स अल्कलाइन भी होते हैं जो हमारी बॉडी को अल्कलाइन रखते हैं। अदरवाइज़ हमारी बॉडी जब एसिडिक होती है तो हमारी बॉडी में बहुत सारी डिजीज़ेस पनपती हैं।
शिवानी जी, इससे पहले कि इन मिलेट्स की बहुत ज़्यादा कीमत के बारे में बात करें, थोड़ी सी बात ये भी कर लें शाकाहार और मांसाहार की। लेकिन इससे पहले ये ज़रूर कह दूं कि अब तक की जो बातचीत है उसमें हम जो कुछ भी खा पी रहे हैं वो तो आपने सब छुड़वा दिया। दूध आपने छुड़वा दिया, उसके बाद आपने गेहूं छुड़वा दिया, उसके बाद आपने चावल छुड़वा दिया, तो अब क्या खाएं ये अलग प्रश्न है। लेकिन शाकाहार और मांसाहार को लेकर भी आ, कुछ थ्योरीज हैं, जैसे एथलेट्स एथलीट्स और ख़ास तौर पर खिलाड़ी, और भारत में जिसके बहुत सारे उदाहरण हैं स्पोर्ट्स में, जब अगर श्रीनाथ जब फास्ट बॉलर थे, दुबले पतले थे, तो उनके कोचेज़ ने कहा कि आपको नॉनवेज खाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म हम्म।
आ, उन्होंने शुरू भी किया मसल्स बनाने के लिए।
हम्म।
बहुत सारी स्पोर्ट्स में नॉनवेज खाने को बताते भी हैं, और ये भी बताया जाता है कि बाहर के खिलाड़ी और बाहर के लोगों की या पश्चिमी लोगों की फ़िज़िक इस वजह से ज़्यादा बेहतर है क्योंकि वे मांसाहारी हैं। तो थोड़ा सा ये बताएं कि शाकाहार सही है या मांसाहार सही है, और हम परंपरागत रूप से शाकाहारी हैं तो अगर हम सही हैं तो हमें इतने रोग क्यों होते हैं?
<laughs> सर ये बहुत मुश्किल सवाल है, बहुत सारे लोग सुन रहे होंगे इस प्रोग्राम को। अ, <laughs> मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। अ, मैं बहुत बार सोचती हूँ कि मैं लोगों को नॉनवेज खाने से मना करूँ या वेज खा खाने को बोलूँ, लेकिन अ, मैं ये बोलूँगी कि मैं खुद पहले नॉन वेज की शौकीन थी और मैंने बहुत कम कर दिया है नॉन वेज को खाना। और हाँ जी।
बंद नहीं किया है। कम कर दिया, बंद नहीं किया है।
नहीं, बंद नहीं किया है क्योंकि अ, मैं वही आपको सम, मतलब मैं मैं मेरा पॉइंट वही है कि अ, मैं मेरा कल्चर मैं I am a Kashmiri Pandit मैं कश्मीर से बिलोंग करती हूँ तो हमने बचपन से खाते आ रहे हैं और वहाँ पे ज़रूरी इसलिए खाना था क्योंकि वहाँ पे क्लाइमेट ऐसा था। क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से बीइंग अ पंडित हम लोग वहाँ सारे कश्मीरी जितने पंडित हैं सब नॉनवेज खाते हैं। तो आ, मेरे कल्चर में है मेरे जीन्स में है मेरी हेरिडिटी में है मेरी फैमिली बनाती है मेरी फैमिली को पसंद है तो मेरे लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है इस चीज़ को छोड़ना।
और बहुत स्वादिष्ट भी बनाते हैं आप लोग।
<laughs> हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और बहुत हाँ बिल्कुल Kashmiri food is very famous का हमारा नॉनवेज काफ़ी फेमस है हर जगह। तो आ, बात ये है कि मैं लोगों को प्रेरित कर रही हूँ कि आप आ, कोशिश करें छोड़ने की। क्योंकि देखिए नॉनवेज से हमें प्रोटीन तो मिलता है लेकिन उसके साथ साथ हमें कोलेस्ट्रॉल भी मिलता है। और ऐसा नहीं है कि हमें आजकल नॉनवेज से ही प्रोटीन मिलता है। आजकल बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम प्रोटीन शाकाहारी चीज़ें हैं जिससे हम प्रोटीन को ले सकते हैं। सिर्फ ये है कि हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि हमें उनको हमें प्रोटीन को दिन में एक बार या जो भी जैसा भी आपका लाइफस्टाइल है या आपकी जितनी एक्टिविटी है उसके हिसाब से प्रोटीन को लेना पड़ेगा। और नॉनवेज के साथ साथ आपको प्रोटीन तो मिलती है लेकिन आपकी बॉडी एसिडिक भी हो जाती है जिसकी वजह से आपको कई बीमारियों का सामना करना पड़ता है। आ, लेकिन I don't know आप शायद हैरान होंगे या आपका क्या इस चीज़ पे व्यू पॉइंट होगा। आपका क्या मतलब like you know what would be your conclusion मैंने देखा है कि अगर लोग बचपन से खाते आ रहे हैं और अगर मैं उनको छोड़ने को बोलूँ तो वो फिर उस चीज़ को फॉलो नहीं कर पाते हैं। क्योंकि मेरे बोलने से वो लोग नहीं कर पाएँगे। अगर उन उन्होंने सोच लिया कि हमें छोड़ना है तो वो तभी छोड़ेंगे या खाना है तो तभी खाएँगे। तो मैं उनको कन्विंस करती हूँ कि थोड़ा कम करें नॉनवेज और धीरे धीरे अगर वो हाँ जी?
क्यों कम करें? नॉनवेज कम क्यों करें?
कम इसलिए करें क्योंकि सर आ, मैं ये बोलूँगी कि देखिए बहुत सारी जैसे बीमारियाँ हैं जो नॉनवेज की वजह से हो रही हैं। आ, आपके जैसे अगर आप डायबिटीज़ की बात करें तो डायबिटीज़ में भी नॉनवेज से आपकी बॉडी में काफ़ी इन्फ्लेमेशन क्रिएट हो जाती है आपकी सूजन हो जाती है। आ, या बहुत सारे ऐसे अलग अलग इश्यूज़ आपके हो जाते हैं नॉनवेज के थ्रू हमारे हार्मोन्स, एनिमल हार्मोन्स अगेन जो होते हैं वो हमारी बॉडी में आते हैं। आजकल जो ये एनिमल्स भी खाना खा रहे हैं बिल्कुल वो वो जो आ, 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 खाने के थ्रू हमारे आ, आ रहा है हमारी बॉडी में वो भी हमारे लिए ख़राब है। तो मैं आ, मैं खुद आ, आपको बता रही हूँ कि मैंने खुद अपना नॉनवेज कम किया है और मैं लोगों को भी यही सलाह देती हूँ लेकिन मैं लोगों को आ, बिल्कुल बंद करने के लिए नहीं बोल सकती क्योंकि आ, उन्होंने बचपन से खाया होता है तो उनके लिए बहुत बड़ी आ, बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है अगर वो खाना बंद कर देते हैं।
जो खाते हैं।
लेकिन मेरा मानना ये है कि ऐसा कुछ नहीं है कि हम नॉनवेज नहीं खाएँगे तो हमें प्रोटीन नहीं मिलेगा क्योंकि नॉनवेज से मेनली हम नॉनवेज प्रोटीन के लिए ही खाते हैं। अगर हम शौक के लिए नहीं अगर हम अपने आ, मतलब आ, मतलब न्यूट्रिएंट लेने के लिए अगर हम उसको खा रहे हैं तो।
शिवानी जी, जाते जाते इतनी बातें हमने की, संक्षेप में बताएँ कि एक व्यक्ति को स्वस्थ रहने के लिए या अगर उसे कोई रोग है तो उसे कम करने या हटाने के लिए क्या क्या चीज़ें कितनी मात्रा में खानी ही चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए।
बिल्कुल अ, मैं यही बोलूँगी कि इसमें दो चीज़ें हैं कि अगर आप बिल्कुल हेल्दी हैं, अगर आपको कोई डिज़ीज़ नहीं है, आपको कोई बीमारी नहीं है, तो आप तब भी अपना ध्यान रखें, अपना आपके जो मैंने पहले भी बात की, आप अपने न्यूट्री आप अपने खाने को ऐसे ना देखें कि मतलब ये सामने आपके सिर्फ खाना टेस्ट के लिए पड़ा हुआ है, आप उसको टेस्ट के लिए खा रहे हैं। आप ये देखिए पूरे दिन में कि आपने क्या कुछ प्रोटीन दिन में लिया कि नहीं लिया, क्या आपने कोई मिनरल लिया कि क्या आपने पोटेशियम, फास्फोरस या आपने कैल्शियम या आपने कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट में भी आपने आ, कौन सा कार्बोहाइड्रेट लिया है, सिंपल है या कॉम्प्लेक्स है, वो कार्बोहाइड्रेट आपकी फूड में कहाँ से आया है। तो मैं शॉर्ट में यही बोलूँगी कि आपको अपने खाने को पूरे दिन में ऐसे देखना चाहिए कि अच्छा ये मेरा प्रोटीन है, ये मेरा कार्बोहाइड्रेट है, ये मेरा मिनरल है, ये मेरा फैट है। रादर देन कि आप उसको सिर्फ टेस्ट के लिए देखें कि अच्छा ये मैंने बिरयानी बनाई है, ये मैंने पुलाव बनाया है या ये मैंने रोटी बनाई है, लेकिन आपको उसके साथ साथ ये भी देख <laughs> आप वो आ, आ, आप अगर उसमें इंडल्ज नहीं हो रहे हैं, आप हर दो दिन बाद नहीं खा रहे हैं तो वो ठीक है, बट हाँ हफ्ते में सॉरी महीने में एक दो बार आप खा रहे हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम प्रैक्टिकली इन सब चीज़ों से दूर भी नहीं रह सकते हैं।
और शाम को पानी पताशे भी खाने हैं।
आ, मैं सबको यही समझाती हूँ कि आपका एक सोशल सर्कल है, आप उसको कट ऑफ नहीं कर सकते हो, बस आप एक बैलेंस बना सकते हो अपने खाने में। तो मैं यही बोलूँगी कि आप अपना लाइफस्टाइल अच्छा रखिए। अगर आप का, अगर आप कार्बोहाइड्रेट्स की मैं मेनली बात करती हूँ क्योंकि उसी वजह से ही आजकल हमारे को बहुत सारी बीमारियाँ हो रही है।
और हम carbohydrate खूब खाते हैं।
ऑलमोस्ट I think हाँ बिल्कुल, उसमें हमारी गलती नहीं है क्योंकि हमारे डाइट में ही इतने सारे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। आप एक प्याज में भी बात करेंगे उसमें भी कार्बोहाइड्रेट है, आप अगर लहसुन की बात करेंगे तो उसमें भी कार्बोहाइड्रेट है, तो हम इन चीज़ों से बच नहीं सकते हैं। तो हमें एक बैलेंस रखना पड़ेगा अपने खाने के बीच में और अपने लाइफस्टाइल को भी हमें इन इन द सेंस कि जब हम फिज़िकल एक्टिविटी की बात करें लाइफस्टाइल चेंज में, तो आपको अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी बराबर आपको करनी पड़ेगी। आप उसमें आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको क्या पसंद है, चाहे आप साइकिलिंग करें, स्विमिंग करें या कोई पर्टिकुलर आप कार्डियो करें या पिलाटिस करें या कोई भी आप एरोबिक्स करें, लेकिन आपको वो चीज़ आपकी लाइफस्टाइल में आपको इंक्लूड करनी पड़ेगी ताकि आप बीमारियों से जितना हो हो सकता है बचे रहें।
Shivani Fotedar, आपका हृदय से आभार।